ओम शांति। 14 जून 2022 के ईश्वरीय महावाक्य। पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पॉइंट्स। बाबा ने कहा, भक्ति की रात पूरी हो, प्रभात हो रही है। प्रभात का बहुत महत्व है, इसलिए प्रभात के समय अच्छी रीति बाप को याद करना है। यह संगम का समय कितना कल्याणकारी है। इस समय ही निराकार बाप आकर पढ़ाते हैं और सबका कल्याण करते हैं। सच्चा सच्चा कुंभ का मेला संगम को ही कहा जाता। फिर बाबा ने कहा, हरेक को अपना हिसाब किताब भोगना ही पड़ेगा। बीमारी आदि भी जरूर आएगी, लेकिन भोगना भी खुशी से भोगनी है। कभी आश्चर्य नहीं खाना चाहिए कि ईश्वरीय संतान को यह भोगना क्यों आई। इस जन्म में किए हुए सारे पाप बाप को सुनाने हैं। जब अपना पूरा पोता मेल बाबा को सुनाएंगे तभी तो बाप राय देंगे। नहीं बताने से पाप अंदर वृद्धि को पाते रहेंगे। जो सर्विस बहुत करेंगे जरूर वह उच्च नंबर में जाएंगे। अब तुम्हें श्रीमत पर अपने कुल का उद्धार करना है, सारे कुल को पावन बनाना है। तुम सेल्वेशन आर्मी हो, तुम्हें सबको सेल्वेज करना है। हर जन्म ड्रामा अनुसार कुछ न कुछ कला कम होती जाती है, लेकिन अभी है चढ़ने की बारी। जो अच्छी रीति श्रीमत पर चलेंगे वह उच्च पद पाएंगे। याद के बल से ही पाप कटेंगे। इसलिए बाप तुमको रोज कहते हैं, याद में जरूर बैठो, निरोगी काया व बड़ी आयु मिलेगी सिर्फ याद से। और लास्ट में बाबा ने कहा, तुम्हें भी ब्रह्मा बाप समान पूरा बलि चढ़ना है। अधूरे बलि चढ़ते हैं उन्हें मिलता भी अधूरा ही है। इसमें जीवघात की बात नहीं है। एक बाप के बने हो तो और सबको भूल जाना है। अब और संग बुद्धि योग तोड़ एक संग जोड़ना है। और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार। मीठे बच्चे, 21 जन्मों की पूरी प्रारब्ध लेने के लिए बाप पर पूरा पूरा बलि चढ़ो, अधूरा नहीं। बलि चढ़ना अर्थात बाप का बन जाना। प्रश्न, किस गुह्य बात को समझने के लिए बेहद की बुद्धि चाहिए?
उत्तर, यह बेहद का बना बनाया ड्रामा है। जो पास्ट हुआ वो ड्रामा। अब यह ड्रामा पूरा होता है, हम घर जाएंगे, फिर नए सिर पार्ट शुरू होगा। यह गुह्य बातें समझने के लिए बेहद की बुद्धि चाहिए। बेहद रचना का ज्ञान बेहद का बाप ही देते हैं। दूसरा प्रश्न, मनुष्य किस बात में हाय हाय कर रड़ी मारते हैं और तुम बच्चे खुश होते हो? उत्तर, अज्ञानी मनुष्य थोड़ी सी बीमारी आने पर रड़ी मारते, तुम बच्चे खुश होते क्योंकि समझते हो यह भी पुराना हिसाब किताब चुकतू हो रहा है। गीत, तूने रात गवाई सो के, दिन गवाया खाए, हीरा जन्म अनमोल रे मानव, कौड़ी बदले जाए। ओम शांति। बाबा कहते, वास्तव में ओम शांति कहने की भी जरूरत नहीं है, परंतु कुछ न कुछ बच्चों को समझाना ही होता है, परिचय देना होता है। आजकल बहुत हैं जो ओम शांति ओम शांति जपते रहते हैं, अर्थ तो समझते नहीं। ओम शांति हम आत्मा का स्वधर्म शांत है, यह तो ठीक है, परंतु फिर ओम शिवोहम भी कह दिया है, वह फिर रोंग हो गया। वास्तव में इन गीतों आदि की भी जरूरत नहीं है। दुनिया में आजकल कनरस बहुत है, इन सभी कनरस में फायदा कुछ नहीं है। मनरस तो अभी ही आता है एक बात का। बाप बच्चों को सम्मुख बैठ समझाते हैं, कहते हैं तुमने भक्ति तो बहुत की, अब भक्ति की रात पूरी हो, प्रभात हो रही है। प्रभात का बहुत महत्व है। प्रभात के समय बाप को याद करना है। प्रभात के समय भक्ति भी बहुत करते हैं, माला भी जपते हैं। यह भक्ति मार्ग की रस्म चली आती है। बाप कहते हैं बच्चे, यह नाटक पूरा होता है, फिर चक्र रिपीट होता है। वहाँ तो भक्ति की दरकार नहीं। खुद ही कहते हैं भक्ति के बाद भगवान मिलता है। भगवान को याद करते हैं क्योंकि दुखी हैं। जब कोई आफत आती है, वो बीमार पड़ते हैं तो भगवान को याद करते हैं। भक्त ही भगवान को याद करते हैं। सतयुग त्रेता में भक्ति होती नहीं, नहीं तो सारा भक्ति कल्ट हो जाए। भक्ति ज्ञान और बाद में है वैराग्य। भक्ति के बाद फिर है दिन। दिन कहा जाता है नई दुनिया को। भक्ति, ज्ञान, वैराग्य अक्षर ठीक है। वैराग्य किसका? पुरानी दुनिया, पुराने संबंध आदि से वैराग्य। चाहते हैं हम मुक्ति धाम में बाबा के पास जावें। भक्ति के बाद हमको भगवान जरूर मिलना है। भक्तों को ही भगवान बाप मिलता है। भक्तों को सद्गति देना भगवान का ही काम है। और कुछ करना नहीं है, सिर्फ बाप को पहचानना है। बाप है इस मनुष्य सृष्टि झाड़ का बीज, इसको उल्टा झाड़ कहते हैं। बीज से झाड़ कैसे निकलता है, यह तो बड़ा सहज है। अभी तुम जानते हो यह वेद शास्त्र ग्रंथ आदि पढ़ना, जप तप करना, यह सब भक्ति मार्ग है। यह कोई भगवान को पाने का सच्चा मार्ग नहीं है। सच्चा मार्ग तो भगवान ही दिखलाते हैं, मुक्ति जीवन मुक्ति का। तुम जानते हो अब ड्रामा पूरा होता है, जो पास्ट हुआ सो ड्रामा। इसे समझने में बड़ी बेहद की बुद्धि चाहिए। बेहद का मालिक ही सारे सृष्टि के आदि मध्य अंत का बेहद का ज्ञान देते हैं। उसको कहा जाता है ज्ञानेश्वर, रचयिता। ज्ञानेश्वर अर्थात ईश्वर में ज्ञान है। इसको कहते हैं रूहानी spiritual knowledge, God fatherly knowledge. तुम भी गॉड फादरली स्टूडेंट बने हो। बरोबर भगवानुवाच तुमको राजयोग सिखलाता हूँ, तो भगवान टीचर भी ठहरा, तुम स्टूडेंट भी हो, बच्चे भी हो। बच्चों को दादे से वर्षा मिलता है, यह तो बड़ी सहज बात है। बच्चा अगर लायक नहीं है तो बाप लात मारकर निकाल देते हैं। धंधे आदि में जो अच्छे मददगार होते हैं उनका ही हिस्सा लगता है। तो तुम बच्चों को भी दादे की मिल्कियत पर हक है, वह है निराकार। बच्चे जानते हैं हम अपने दादे से वर्षा ले रहे हैं, वही स्वर्ग की स्थापना करते हैं। नॉलेजफुल है। ब्रह्मा विष्णु शंकर को पतित पावन नहीं कहेंगे, वह तो देवताएं हैं, उनको सद्गति दाता नहीं कहेंगे, वह एक ही है। याद भी सभी एक को ही करते हैं।
बाप का पता ना होने कारण कह देते हैं कि सब में परमात्मा है। अगर कोई को साक्षात्कार हो जाता है तो समझते हैं हनुमान ने दर्शन कराया। भगवान तो सर्वव्यापी है। कोई भी चीज में भावना रखो तो साक्षात्कार हो जाता है। यहाँ तो पढ़ाई की बात है। बाप कहते हैं मैं बच्चों को आकर पढ़ाता हूँ, तुम देखते भी हो कैसे पढ़ाते हैं। जैसे और टीचर होते हैं बिल्कुल साधारण रीति बैठ पढ़ाते हैं। बैरिस्टर होगा तो आप समान बैरिस्टर बनाएगा। यह तो तुम ही जानते हो कि इस भारत को स्वर्ग किसने बनाया और भारत में रहने वाले सूर्यवंशी देवी देवताएं कहाँ से आए। मनुष्यों को बिल्कुल पता नहीं है। अभी है संगम, तुम संगम पर खड़े हो, दूसरा कोई संगम पर नहीं है। यह संगम का मेला देखो कैसा है, बच्चे आए हैं बाप से मिलने। यह मेला ही कल्याणकारी है। बाकी और जो भी कुंभ के मेले आदि लगते हैं उनसे कोई प्राप्ति नहीं। सच्चा सच्चा कुंभ का मेला कहा जाता है संगम को। गाते हैं आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, फिर सुंदर सुहावना मेला कर दिया है। यह समय कितना अच्छा है, यह संगम का समय कितना कल्याणकारी है, क्योंकि इस समय ही सबका कल्याण होता है। बाप आकर सबको पढ़ाते हैं। वह है निराकार स्टार, लिंग रूप रखा है समझाने के लिए। बिंदी रखने से कुछ समझ ना सके। तुम समझा सकते हो आत्मा एक स्टार है, बाप भी स्टार है। जैसे आत्मा वैसे परमपिता परमात्मा, फर्क नहीं है। तुम्हारी आत्माएं भी नंबरवार हैं। कोई की बुद्धि में कितनी नॉलेज भरी हुई है, कोई की बुद्धि में कितनी। अभी तुम समझते हो हम आत्माएं कैसे चौरासी जन्म भोगते हैं। हर एक को अपना हिसाब किताब भोगना ही पड़ेगा। कोई बीमार पड़ते हैं, हिसाब चुकतू करना है। ऐसे नहीं ईश्वरीय संतान को यह भोगना क्यों होती है। बाप ने समझाया है बच्चे जन्म जन्मांतर के पाप हैं। भले कुमारी है, कुमारी से क्या पाप हुआ होगा, परंतु यह तो अनेक जन्मों का हिसाब किताब चुकतू होना है ना।
बाबा ने समझाया है, इस जन्म में भी किए हुए पाप अगर सुनाएंगे नहीं तो अंदर वृद्धि को पाते रहेंगे। बतला देने से फिर वह वृद्धि नहीं होगी। सबसे नंबर वन भारत पावन था, अब भारत सबसे पतित है, तो उन्हों को मेहनत भी जास्ती करनी पड़ती है। जो सर्विस बहुत करते हैं समझ सकते हैं हम उच्च नंबर में जाऊंगा। कुछ हिसाब किताब रहा हुआ होगा तो भोगना पड़ेगा। वह भोगना भी खुशी से भोगी जाती है। अज्ञानी मनुष्यों को तो कुछ होता है तो एकदम हाय हाय कर रड़ी मारने लग पड़ते हैं। यहाँ तो खुशी से भोगना है। हम ही पावन थे, फिर हम ही सबसे पतित बनते हैं। यह चोला पार्ट बजाने के लिए हमको ऐसा मिला है। अभी बुद्धि में आया है हम सबसे जास्ती पतित बने हैं। बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। आश्चर्य नहीं खाना चाहिए कि फलाने को यह बीमारी क्यों। अरे देखो, कृष्ण का भी नाम गाया हुआ है, सांवरा गोरा। चित्र बनाने वाले तो समझते नहीं, वह तो राधे को गोरा कृष्ण को सांवरा दिखाते हैं। समझते हैं राधे कुमारी है तो उनका मान रखते हैं। समझते हैं वह कैसे काली होगी। इन बातों को तुम समझते हो। जो देवता कुल के थे वह अब अपने को हिंदू धर्म के समझ रहे हैं। तुम श्रीमत पर अपने कुल का उद्धार करते हो। सारे कुल को पावन बनाना है, सेल्वेज कर ऊपर ले आना है। तुम सेल्वेशन आर्मी हो ना। बाप ही दुर्गति से निकाल सदगति करते हैं। वही क्रिएटर, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर गाया हुआ है। एक्टर कैसे है? पतित पावन बाप आकर पतित दुनिया में सभी को पावन बनाते हैं, तो मुख्य हुआ ना। ब्रह्मा विष्णु शंकर को कोई करण करावनहार नहीं कहेंगे। अभी तुम अनुभव से कह सकते हो, बाबा जिसको करण करावनहार कहते हैं वह इस समय पार्ट बजाते हैं। वह पार्ट बजाएंगे भी संगम पर, उनको कोई जानते नहीं। मनुष्य सोलह कला से फिर नीचे गिरते हैं। आहिस्ते आहिस्ते कला कम होती जाती है। हर जन्म में कुछ न कुछ कला कम होती है। सतयुग में आठ जन्म लेने पड़ते हैं। एक एक जन्म ड्रामानुसार कुछ न कुछ कला कम होती है। अभी है चढ़ने की बारी, जब पूरे चढ़ जाएंगे फिर धीरे धीरे उतरेंगे। बच्चे जानते हैं अभी यह राजधानी स्थापन हो रही है। राजधानी में तो हर प्रकार के चाहिए।
जो अच्छी रीति श्रीमत पर चलते हैं वह उच्च पद पाते हैं। सो भी जब पूछे ना, बाबा को अपना पूरा पोता मेल भी भेजें, तब बाबा राय दे सकते हैं। ऐसे नहीं बाबा तो सब कुछ जानते हैं, वह तो सारी दुनिया के आदि मध्य अंत को जानते हैं। एक एक की दिल को तो नहीं बैठ जानेंगे, वह नॉलेजफुल है। बाबा कहते हैं मैं आदि मध्य अंत को जानता हूँ, तब तो बताता हूँ कि तुम ऐसे ऐसे गिरते हो फिर ऐसे चढ़ते हो। यह पार्ट भारत का है। भक्ति तो सब करते हैं, जो सबसे जास्ती भक्ति करते हैं उनको पहले सदगति मिलनी चाहिए। पूज्य थे, फिर चौरासी जन्म भी उन्होंने लिए, भक्ति भी उन्होंने की है नंबरवार। भले इस समय जन्म मिला है, परंतु आगे जन्म के पाप तो है ना, वह कटते हैं याद के बल से। याद ही डिफिकल्ट है तुम्हारे लिए। बाबा कहते हैं तुम याद में बैठो तो निरोगी बनेंगे। बाबा से वर्षा मिलता है सुख, शांति, पवित्रता का। निरोगी काया या बड़ी आयु भी मिलती है सिर्फ याद से। नॉलेज से तुम त्रिकालदर्शी बनते हो। त्रिकालदर्शी का अर्थ भी कोई नहीं जानते। रिद्धि सिद्धि वाले भी बहुत होते हैं, यहाँ बैठे भी लंदन की पार्लियामेंट आदि देखते रहेंगे, परंतु इस रिद्धि सिद्धि से फायदा कुछ भी नहीं। दीदार भी होते हैं दिव्य दृष्टि से, इन नयनों से नहीं। इस समय सब सांवरे हैं, तुम बलि चढ़ते हो, अर्थात बाप का बनते हो। बाबा भी बलि चढ़ा पूरा। जो अधूरे बलि चढ़ते हैं तो मिलता भी अधूरा है। बाबा भी बलि चढ़ाना, जो कुछ था बलि चढ़ा दिया। जो इतने सब बलि चढ़ते हैं उनको इक्कीस जन्मों के लिए प्राप्ति होती है। इसमें जीवघात की बात नहीं। जीवघाती को महापापी कहा जाता है। आत्मा अपने शरीर का घात करे यह तो अच्छा नहीं है। मनुष्य दूसरे का गला काट लेते हैं, ये अपना काट लेते हैं, इसलिए जीवघाती महापापी कहा जाता है। बाप मीठे मीठे बच्चों को कितना अच्छी रीति समझाते हैं। तुम जानते हो कल्प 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 के संगम युगे इस कुंभ के मेले में आते हैं। ये वही मात पिता है। कहते हैं बाबा आप ही हमारे सब कुछ हो, बाबा भी कहते हैं, हे बच्चे, तुम आत्माएं हमारे हो। तुम बच्चे जानते हो शिव बाबा आया हुआ है कल्प पहले मुआफिक। जिन्होंने पूरे चौरासी जन्म लिए हैं उन्हों को श्रृंगार कर रहे हैं। तुम्हारी आत्मा जानती है बाबा नॉलेजफुल पतित पावन है। वह हमको अभी सारी नॉलेज देते हैं। वही ज्ञान का सागर है। इसमें शास्त्रों की कोई बात नहीं। यहाँ तो देह सहित सब कुछ भूल अपने को आत्मा समझना है। एक बाप के बने हो तो और सब भूल जाना है और संग बुद्धि योग तोड़ एक संग जोड़ना है। गाते भी हैं, हम तुम्हारे संग ही जोड़ेंगे बाबा, हम पूरे बलिहार जाएंगे। बाप भी कहते हैं हम तुम्हारे पर बलिहार जाते हैं। मीठे बच्चे, सारे विश्व की राजाई का तुमको मालिक बनाता हूँ। मैं तो निष्कामी हूँ। मनुष्य भले कहते हैं निष्काम सेवा करते हैं, परंतु फल तो मिलता है ना। बाप निष्काम सेवा करते हैं, यह भी तुम जानते हो। आत्मा जो कहती है हम निष्काम सेवा करते हैं, यह कहाँ से सीखे हैं? तुम जानते हो निष्काम सेवा बाबा ही करते हैं। आते ही कल्प के संगम युग पर हैं, अभी भी तुम्हारे सम्मुख बैठे हैं। बाप खुद कहते हैं मैं तो हूँ निराकार, मैं तुमको यह वर्षा कैसे दूं? सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान कैसे सुनाऊं? इसमें प्रेरणा की बात ही नहीं। शिव जयंती मनाते हैं तो जरूर आता हूँ ना। मैं आता हूँ भारत में, भारत की महिमा सुनाते हैं। भारत तो बिल्कुल महान पवित्र था, अब फिर से बन रहा है। बाप का कितना बच्चों पर लव है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते, गुड मॉर्निंग। धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, श्रीमत पर अपने कुल का उद्धार करना है, सारे कुल को पावन बनाना है, बाप को अपना सच्चा सच्चा पोता मेल देना है। दूसरी पॉइंट, याद के बल से अपनी काया को निरोगी बनाना है, बाप पर पूरा पूरा बलिहार जाना है, बुद्धि योग और संग तोड़ एक संग जोड़ना है। वरदान, एक बाप दूसरा न कोई, इस स्मृति से निमित्त बनकर सेवा करने वाले सर्व लगाव मुक्त भव। एक बाप दूसरा न कोई, इस स्मृति से निमित्त बनकर सेवा करने वाले सर्व लगाव मुक्त भव। जो बच्चे सदा एक बाप दूसरा न कोई इस स्मृति में रहते हैं, उनका मन बुद्धि सहज एकाग्र हो जाता है। वे सेवा भी निमित्त बनकर करते हैं, इसलिए उसमें उनका लगाव नहीं रहता। लगाव की निशानी है, जहाँ लगाव होगा वहाँ बुद्धि जाएगी, मन भागेगा। इसलिए सब जिम्मेवारियाँ बाप को अर्पण कर ट्रस्टी व निमित्त बनकर संभालो तो लगाव मुक्त बन जाएंगे। स्लोगन, विघ्न ही आत्मा को बलवान बनाते हैं, इसलिए विघ्नों से डरो मत। विघ्न ही आत्मा को बलवान बनाते हैं, इसलिए विघ्नों से डरो मत। अच्छा, और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती।
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है। जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।